हेलो बच्चों, तो क्या हाल है जी आपके? मौज मस्ती कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? नहीं कर रहे हो तो टेंशन नहीं लो। आज हम मौज मस्ती से पढ़ाने वाले हैं आपको अगली यूनिट जिसका नाम है मीरा बहन और बाघ। अब पढ़ाई तो देखो आपको करनी नहीं होती, बस ये चैप्टर सुनना होता है कहानी की तरह, और कहानी तो I know आपको बहुत पसंद है ना, तो चलो आज की कहानी सुनते हैं। आज की कहानी का टाइटल है मीरा बहन और बाघ। तो चलो शुरू करते हैं। मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ था, है ना। गांधी जी के विचारों का उन पर इतना असर हुआ था कि वो अपना घर और अपना अपने माता-पिता को छोड़कर भारत आ गईं और गांधी जी के साथ काम करने लगीं। तो कौन है मीरा बहन? मीरा बहन एक लेडी थी जो जिसका जन्म इंग्लैंड में हुआ था। वो गांधी जी से बहुत इंस्पायर्ड थी, तो इसीलिए उन्होंने गांधी जी के साथ काम करने के लिए इंडिया आ गई थी, वो यहीं शिफ्ट हो गई थी। आज़ादी के पाँच साल बाद उन्होंने उत्तर प्रदेश में एक पहाड़ी गांव गेवली में गोपाल आश्रम की स्थापना की। यूपी, उत्तर प्रदेश है ना, लखनऊ है जहाँ पे, कानपुर है। आप कहाँ से हो आप कमेंट में ज़रूर बताना, आप कौन कौन से सिटी से हो, है ना, मैं भी बताऊंगा फिर पक्का। तो आज़ादी जब हमें मिली थी 1947 में, अंग्रेज़ चले गए थे, उसके पाँच साल बाद उन्होंने गेवली जगह पे गोपाल आश्रम की स्थापना की। उस आश्रम में मीरा बहन का बहुत सारा समय पालतू पशुओं यानी कि पेट एनिमल्स की देखभाल में देखभाल में जाता था। लेकिन गेवली गांव में के आसपास के जंगलों में बाघ जैसे खतरनाक जानवर भी रहते थे। पहाड़ी गांव में अक्सर बाघ का डर बना रहता है। जंगल कटने के कारण शिकार की तलाश में बाघ कभी-कभी गांव तक पहुंच जाता है। केवली गांव में एक बार यही हुआ। एक बाघ ने गांव में घुसकर एक गाय को मार डाला। सुबह होते ही ये खबर पूरे गांव में फैल गई। गांव के लोग डर के ये बाघ कहीं फिर ना आकर दूसरे पालतू जानवरों और किसी आदमी को ही अपना शिकार ना बना ले। गांव के लोग गोपाल आश्रम गए और उन्हें उन लोगों ने मीरा बहन को अपनी चिंता बताई। गांव के लोगों ने अंत में तय किया कि बाघ को कैद कर लिया जाए। उसे कैद करने के लिए उन्होंने एक पिंजड़ा बनाया। पिंजड़े के अंदर एक बकरी बांधी। योजना ये थी कि वो बकरी का मिमियाना सुनकर बाघ पिंजड़े की तरफ आएगा। पिंजड़े का दरवाज़ा इस प्रकार खुला हुआ खुला हुआ बनाया था कि बाघ के अंदर घुसते ही वो दरवाज़ा टक से बंद हो जाएगा झटके से। शाम होने तक पिंजड़े को ऐसी जगह पर रख दिया गया जहां बाघ अक्सर दिखाई देता था। ये जगह मीरा बहन के गोपाल आश्रम से ज़्यादा दूर नहीं थी। रात बीती, सुबह की रोशनी होते ही लोग पिंजरा देखने निकल पड़े। उन्होंने दूर से देखा कि पिंजड़े का दरवाज़ा बंद है। वो ये सोचकर बहुत खुश थे कि बाघ ज़रूर पिंजड़े में फंस गया था। लेकिन जब वो पिंजड़े के पास पहुंचे तो क्या देखते हैं, पिंजड़े में बाघ नहीं था। लोग चकित थे, कौन था? बाघ के अंदर गए बिना पिंजरा बंद कैसे हो गया?
लोग मीरा बहन के पास पहुंचे। लोगों ने सोचा कि गोपाल आश्रम पास में ही था, इसीलिए शायद मीरा बहन को मालूम हो कि रात में क्या हुआ था। पूछने पर मीरा बहन बोली, देखो भाई, मुझे नींद नहीं आ रही थी, मैं सोचती रही कि आखिर बाघ को धोखा देकर हम क्यों फंसाएं, इसीलिए मैं गई और पिंजड़े का दरवाज़ा बंद कराई। तो बस इतनी सी थी ये कहानी कि जो मीरा बहन थी वो बेचारी इतनी इनोसेंट थी तो वो सोची कि यार ये तो गलत बात है, ऐसे बाघ को फंसाना है ना, तो वो खुद ही जाके दरवाज़ा बंद कराई। बस। तो कैसी लगी आपको ये कहानी? अच्छी लगी ना? तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना है सारे बच्चों को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।